नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, जैसा कि हमारा वोकेबलरी का सेशन चल रहा था, वोकेबलरी थ्रू रूट वर्ड्स, मतलब जो हमारे रूट वर्ड, रूट मतलब कोई रूट वर्ड्स हैं, लैटिन, ग्रीक, इन सबसे लिए हुए रूट वर्ड है, उनसे वोकेबलरी को कैसे तैयार करना है, वोकेबलरी को कैसे हमारी बिल्डअप करना है, वो हमारे इस चल रहा था सेशन में। तो आज का जो रूट वर्ड है वो है plac, plac P L A C और प्लेज, मतलब, और इसका अर्थ जो, इसका मतलब होता है टू प्लीज, सूथ और काम डाउन, मतलब किसी को क्या करना, उसको शांत करना, किसी को काम डाउन करना। कोई गुस्से में है, एक्सेसिव, ज़्यादा गुस्से में है, एग्रेसिव है, उसको क्या करना, शांत करना, ठीक है। तो हमारे जो इस रूट वर्ड से प्लैक जो रूट वर्ड है, इससे जो बने हुए हैं, मतलब खुश करना, किसी को सेटिस्फाई करना, प्लीज़ का मतलब हो गया, ठीक है। और इसी से जो रूट वर्ड से बने हुए शब्द हैं वो हम पढ़ते हैं। पहला जो शब्द है हमारा प्लेकेट है। प्लेकेट शब्द, प्लेकेट क्या होता है, एक वर्ब होती है, ठीक है, जिसका मतलब क्या होता है, टू पैसिफाई और काम डाउन, मतलब pacify, to pacify calm down. अब देखिए पैसिफाई से आप कैसे याद कर सकते हैं, पैसिफाई हमारा एक पैसिफिक ओशियन होता है, ठीक है, पैसिफिक ओशियन, ठीक है। और पैसिफिक ओशियन को हिंदी में क्या बोलते हैं हम, प्रशांत। तो प्रशांत में जो शांत है, शांत शब्द से हम इसको याद कर सकते हैं। प्लेकेट को क्या बोलते हैं, काम डाउन, मतलब शांत करना किसी को, ठीक है। दूसरा शब्द है, दूसरा जो वर्ड है प्लेसिड, दूसरा जो शब्द है प्लेसिड, प्लेसिड एक एडजेक्टिव है और इसका अर्थ, इसका मतलब क्या होता है, क्विट, काम और सिरिन। क्विट, काम और क्या होता है, सिरिन, मतलब किसी को क्विट करना, चुप करना, शांत करना, काम मतलब शांत करना, सिरिन, ठीक है। तीसरा वर्ड है placable. Third word is placable. Third word क्या हो गया, प्लेकेबल होता है। प्लेकेबल भी एक एडजेक्टिव है और जिसको क्या बोलते हैं, who can be, who can be pleased या सेटिस्फाइड, मतलब जिसको हम शांत कर सकते हैं, जो जिसे शांत किया जा सकता है उसको क्या बोल सकते हैं, प्लेकेबल है भाई, उस वक्त व्यक्ति को शांत किया जा सकता है जिसे हम क्या कर सकते हैं, शांत कर सकते हैं, शांत किया जा सके, ठीक है। आ, चौथा वर्ड है हमारा, fourth word is implacable. Implacable भी एक एडजेक्टिव है और इसका मतलब क्या हो गया, जिसको शांत नहीं, who can not be pleased, मतलब जिसको शांत ना किया जा सके, जो क्या हो, बहुत ही एग्रेसिव हो, वॉयलेंट हो, एंग्री, एंग्री पर्सन हो, ऐसे को हम क्या बोलेंगे, इम्प्लेकेबल। इम्प्लेकेबल एक एडजेक्टिव है, ठीक है। फिफ्थ वर्ड क्या हो गया, पांचवा शब्द है कॉम्प्लासेंट। कॉम्प्लासेंट क्या होता है, कॉम्प्लासेंट भी एक एडजेक्टिव है और इसका मतलब क्या होता है, कॉम्प्लासेंट का मतलब होता है सेल्फ सेटिस्फाइड, सेल्फ सेटिस्फाइड, ठीक है।
कॉम्प्लेसेंट क्या हो गया? एक सेम मतलब जो संतुष्टि होती है खुद, जो बंदा खुद संतुष्ट हो, संतुष्ट व्यक्ति के लिए यूज़ किया जाता है कॉम्प्लेसेंट ठीक है? और इसके लिए एक नाउन भी होती है, जैसे ये तो एडजेक्टिव है कॉम्प्लेसेंट ऐसे एक नाउन भी होती है कॉम्प्लेसेंसी कॉम्प्लेसेंसी क्या होता है? जैसे यहाँ सी ई एन टी है सी ई एन सी वाई होते हैं कॉम्प्लेसेंसी क्या होता है? नाउन होता है, ठीक है? अब छठा वर्ड क्या होता है? प्लेसिबो प्लेसिबो क्या एक नाउन होता है? और देखो प्लेसिबो इफ़ेक्ट एक आपने जनरली जो लोग आ, क्या कहते हैं प्लेसिबो एक टेस्ट सुना होगा प्लेसिबो इफ़ेक्ट का नाम सुना होगा उसका उस वो क्या होता है? इसका मतलब वो एक फेक ट्रीटमेंट या एक मेडिकेशन होती है जो किसी पर्सन को दी जाती है उसको सेटिस्फाई करने के लिए सेटिस्फाई हिम और हर साइकोलॉजी मतलब एक तरफ़ तो किसी को ग्रुप बना लेते हैं ठीक है? दो ग्रुप है मान लो ये दो ग्रुप है। इसमें एक इस ग्रुप को रियल में कुछ टैबलेट देते हैं हम किसी चीज़ की, ठीक है? और इसको हम फेक वही मतलब वो टैबलेट नहीं होती है। इसमें क्या होता है कि जैसे इस ग्रुप को टैबलेट दे देते हैं और इसको सेम वही मतलब पाउडर के फॉर्म में या ऐसे वाइट पाउडर की वैसी ही टैबलेट्स बना के उनको बोल दिया जाता है कि ये आपको भी वही टैबलेट दी गई है जिससे कि उस ग्रुप को दी गई है। तो क्या है, साइकोलॉजिकल एक इफ़ेक्ट बना दिया जाता है जिससे वो लोग सोचते हैं कि हमको भी सेम वही चीज़ दी गई है और वो जो उस ग्रुप का जितने जल्दी वो ठीक होते हैं, ये भी ग्रुप साइकोलॉजी क्या होता है उसी तरह से चलते हैं और ये भी सोचते हैं हम भी ठीक हो रहे हैं, ठीक है। ये साइकोलॉजिकल इफ़ेक्ट होता है, ठीक है। इसके बाद जो वर्ड है हमारा कॉम्प्ला कॉम्प्लेसेंट होता है। कॉम्प्लेसेंट क्या होता है? एक एडजेक्टिव है, कॉम्प्लेसेंट एक एडजेक्टिव, इसका मतलब क्या हो गया? विलिंग टू प्लीज अदर्स और एक्सेप्ट what they do और से विदाउट प्रोटेस्ट। मतलब कॉम्प्लेसेंट क्या होता है, इसका मतलब क्या होगा? कॉम्प्लेसेंट का मतलब जो क्या बोलते हैं, मतलब जो हमेशा हमेशा दूसरे को खुश रखते हैं, सबकी बात मान जाते हैं बिना किसी प्रोटेस्ट के या किसी भी उसके आ, कोई आनाकानी के उनकी बात मान जाते हैं। विलिंग टू प्लीज़ अदर मतलब दूसरों को खुश रखना, विलिंग मतलब विल होती है उनके अंदर से इच्छा होती है कि हम दूसरों को खुश रखें, एक्सेप्ट कर लें वो चीज़ जो वो लोग चाहते हैं बिना किसी प्रोटेस्ट के या बिना कुछ कहे, ठीक है। ऐसे व्यक्ति भी बहुत कम होते हैं। अब नेक्स्ट जो, अब ये जो हमारा रूट वर्ड था प्लैक, इसी से एक वो शब्द बना है प्लेकेट। और प्लेकेट क्या था? वर्ब था। अब इस ये जो प्लेकेट शब्द था इसके हम क्या देखते हैं, कुछ सिनोनियम्स और एंटोनियम्स देखते हैं, ठीक है। तो प्लेकेट शब्द का जो सिनोनियम्स होते हैं, प्लेकेट का मतलब क्या होता है? टू पैसिफाई और काम डाउन, मतलब शांत करना किसी को।
काम डाउन करना, ठीक है। तो इसका सिनोनिम्स क्या होगा? सबसे पहला वही होगा प्ली पैसिफाई हो गया, काम डाउन हो गया, अपीज हो गया। मतलब अपीज को हम क्या बोलते हैं, पीसफुली भी होता है। अपीज का मतलब कि वो पीसफुली मान जाए, मान जाता है कोई बात, ठीक है। इसके बाद जो नेक्स्ट वर्ड नेक्स्ट है सिनोनिम्स, वो क्या है, ट्रैंकुलाइज होता है। ट्रैंकुलाइज के बाद अले, सूत, सूत का मतलब भी वही होता है, शांत करना है, S double O T H E, सूत हो गया। सूत का मतलब भी शांत करना होता है। ऊपर ही दे रखा है प्लैक के या प्लेज जो, जो वर्ड्स हैं, रूट वर्ड है, उसका मतलब क्या होता है, टू प्लीज, सूत और काम डाउन। कॉन्सिलिएट होता है सिनोनिम्स, कॉन्सिलिएट हो गया। कॉन्सिलिएट के बाद प्रोपी, प्रोपिशिएट होता है हमारा, प्रोपिशिएट हो गया, असोज, असोज हो गया। मिटिगेट, मिटिगेट का मतलब देखो, मिटिगेट का अर्थ होता है कम करना, मतलब किसी भी चीज़ को कम करना। अगर बहुत कोई गुस्से में है उसको क्या है, थोड़ा शांत करना, कम करना, उसको उसका गुस्सा कम करना, ठीक है। एलिविएट का मतलब भी वही होता है, कम करना या शांत करना होता है, ठीक है। और इसी का क्या बोलते हैं हम, एंटोनियम्स देखेंगे। तो एंटोनियम्स देखिए, एंटोनियम्स के अंदर क्या होते हैं, जब इसका मतलब शांत करना होता है सिनोनिम्स का, तो एंटोनियम्स क्या होगा, उल्टा होगा। एंटोनियम्स में क्या होगा, भड़काना होगा, उकसाना होगा, और ज़्यादा गुस्सा करना होगा, ठीक है। तो एंटोनियम्स में क्या होता है, प्रोवोक, इंसाइट, इंसाइट करना, एनरेज, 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 ठीक है। एनरेज के बाद आउटरेज, इन्फ्यूरिएट। अब एनरेज का जो रेज, जो ये वर्ड है आर ए जी ई, इसका मतलब होता है एंगर, उसको मतलब गुस्सा दिलाना, आउटरेज, इनरेज, एनरेज, ये सब, ठीक है। इन्फ्यूरिएट, इन्फ्यूरिएट करना किसी चीज़ को, फोमेंट, फर्मेंट होता है। एम्ब्रोइल, एम्ब्रोइल का मतलब भी वही है, कहीं ना कहीं गुस्सा दिलाना। इंसेंस, इरिक, एग्जासर्पेट, एग्जासेपरेट हो गया, एग्रावेट हो गया, स्टिर और इंस्टिगेट, इन सब का मतलब वही है, उड़, उसको भड़काना होता है। अब देखो इसमें जो ये शब्द, शब्द दे रखा है यहाँ पे, क्या बोलते हैं, जैसे कि वर्ड है एलिवेट, एस्केलेट, एस्केलेट हो गया, एस, एस्केलेट हो गया, एम्पलीफाई होता है। ये जो वर्ड्स होते हैं इनका मतलब क्या होता है, इंक्रीज करना होता है, ठीक है, इंक्रीज करना। जैसे कि वर्ड्स था हमारे पास यहाँ पे, एलिवेट जो शब्द है, या मान लो हमारा यहाँ पे आ, कम करना होता है, ठीक है, इंक्रीज करना होता है। अगर जैसे अब हम बात करते हैं, अगर क्वांटिटी कम करते हैं तो हम उसके लिए क्या करते हैं, हम कि उस चीज़ को क्या कहते हैं, रिड्यूस, और हम क्या बोलते हैं, डिक्रीज। मतलब जैसे कोई क्वांटिटी है एक के जी, दो के जी या कुछ है, उसके लिए हम क्या शब्द यूज़ करते हैं, रिड्यूस रिड्यूस शब्द यूज़ करते हैं या डिक्रीज करते हैं, ठीक है। और वहीं कहीं किसी के इफ़ेक्ट को अगर कम करना पड़ता है, हमारे किसी इफ़ेक्ट है, किसी चीज़ का इफ़ेक्ट है कि भाई इस चीज़ का इफ़ेक्ट बहुत ज़्यादा पड़ रहा है, इसका इफ़ेक्ट या गुस्सा उसको कम करना है, तो उसके लिए हम क्या बोलेंगे, एलिविएट बोलते हैं, एलिविएट यूज़ शब्द यूज़ करते हैं, ठीक है। तो यही है कि इंग्लिश के वर्ड एक जैसे ही हैं कि उसका मतलब भी कम करना होता है, दूसरे शब्द का मतलब भी कम करना होता है, मगर सही अर्थ कहाँ पे उसका देगा या किस चीज़ के लिए वो यूज़ किए जाते हैं शब्द, वो मायने रखता है, ठीक है। तो ये हमारे रूट वर्ड्स के सेशन चल रहे थे, आप रूट वर्ड्स को देख पढ़ के और इनको अपनी वोकेबलरी रेडी तैयार कर सकते हैं, ठीक है। धन्यवाद। नेक्स्ट का हमारा सेशंस देखते हैं किस चीज़ का है।